Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is SAHIL MALIK, your host and vet. तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पता ही है कि Winter सीजन चला ही हुआ है। तो Winter सीजन के दौरान जाहिर है हमारा जो डॉग है कभी ना कभी बीमार जरूर पड़ेगा। यानी बेसिकली वो जो एक जो नॉर्मल जो आता है ना, जिसको हम बोलते हैं डॉग Cold, या बेसिकली हम बोल देते हैं Cold, तो उसके अंदर आपका डॉग जरूर फंसेगा। तो यानी आपका जो डॉग है वो Cold से सफर जरूर करेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका डॉग Cold से सफर कर रहा है, आपको अपने डॉग को किस तरह ट्रीट करना है, तो उसी के बेसिस पे आज की वीडियो है। तो प्लीज़ इंपॉर्टेंट ज़रूर है वीडियो, तो एंड तक ज़रूर देखना। और अपने जितने भी जो दोस्त हैं जिनके पास pets हैं, जितने भी रिलेटिव्स हैं जिनके पास डॉग्स हैं, कैट्स हैं, उनके पास इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना ताकि उनकी हेल्प ज़रूर हो। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहला जो टिप्स आती है वो तो आती है मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपके डॉग को किसी भी तरह का Cold से रिलेटेड कोई भी सिम्टम नजर आ रहा है तो इमीडिएटली अपने नियर बाय वेट के पास लेके जाना है और अच्छे से डायग्नोज करवा लेना है। जो आपके वेटनरी डॉक्टर जो भी मेडिसिन रिकमेंड करेंगे उसको अच्छे से आपको फॉलो करना है और आप अपने डॉग को टाइम पे दवाई दीजिए, आपका जो डॉग है ठीक हो जाएगा। लेकिन एडिशनल बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो कि हमको ध्यान में रखने हैं। सबसे पहला तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको अपने डॉग का एनवायरनमेंट जो है उसको क्लीन रखना है। यानी आपके जो घर में बिखरा हुआ सामान बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आपका डॉग जहाँ पे रह रहा है उसके चारों तरफ इतने ज़्यादा कुछ सामान नहीं होना चाहिए जिससे आपका जो डॉग है जो थोड़ा सा डिस्टर्ब फील करेगा, ठीक है। ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना, क्लीन रखना है बिल्कुल। आप पोछा वगैरह लगा के रखिए, झाड़ू वगैरह से अच्छे से क्लीन करके आपको अच्छे से एक बेडिंग प्रोवाइड करनी है। सेकंड नंबर पे मेरे प्यारे दोस्तों, आपको अपने डॉग के एनवायरनमेंट को वार्म रखना है। अब जैसे आपको पता है कि ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है, तो बेसिकली काफ़ी ज़्यादा ठंड की वजह से आपका जो डॉग है वो Cold के कॉन्टैक्ट में आता ही आता है। तो आपको अपने डॉग का जहाँ पे वो रह रहा है, जहाँ पे उसका शेल्टर है, आपको उसको वार्म रखना है। वार्म मेरे प्यारे दोस्तों आप हीटर की हेल्प से रख सकते हो। आप अपने डॉग के घर से थोड़े से डिस्टेंस पे आप फायर जला सकते हो, उससे भी आपके डॉग को हीट अप मिलेगी। एक जो आता है ना नोबलाइजर हम जिसको बोलते हैं, जिससे स्टीम दी जाती है डॉग को, तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। आपके डॉग को हमको ओवरऑल करके आपको क्या करना है, वार्म प्रोवाइड करना है, यानी गर्मी प्रोवाइड करनी है। थर्ड पॉइंट नंबर ये आता है मेरे प्यारे दोस्तों, आपको आपका जो डॉग जहाँ पे रह रहा है ना, आपको वहाँ पे जो बेडिंग है वो गर्म रखनी है। यानी जो आपके पास अगर कोई पुराना कंबल हो या ऐसी कोई चादर हो जो बहुत ज़्यादा गर्म हो, कोई कंबल के साथ साथ अगर आप जो अच्छी एक बेडिंग बोलते हैं ना, अच्छा एक मैट्रेस जो होता है जो काफ़ी ज़्यादा मोटा होता है, तो आप उसके नीचे वो बिछा दीजिए ताकि आपके डॉग को गर्मी मिले। अगर आप कोई गाँव में रहते हो तो गाँव में ईजिली जो बोरी वगैरह जो होती है ना वो ईजिली अवेलेबल हो जाती है, तो आप नीचे बोरी बिछा के उसके ऊपर एक कंबल बिछा के आप रख दीजिए, तो आपके डॉग को एक सॉफ्ट एक बेडिंग वहां पे मिलेगी। और आपको अपने डॉग को कवर भी करना है एक गर्म कपड़े से। अगर आप कोई गांव से बिलोंग करते हो, जैसे हमारे पास बफेलो होती है या गायें होती है ना, तो हम क्या करते हैं उनके ऊपर ना कोई बोरी वगैरह बिछा देते हैं ताकि उनको एक्सटर्नल जो एनवायरनमेंट इफेक्ट ना कर पाए, जो कि बेसिकली Cold है।
आपको मेरे प्यारे दोस्तों अपने डॉग को मैक्सिमम मात्रा में फ्लूइड देना है। अब फ्लूइड कैसे, आप वाटर दीजिए। आपको जहां पे आपका डॉग रह रहा है उसके चारों तरफ या एक साइड ऐसी जगह हो जहां पे वाटर कंटेंट अच्छा हो, लेकिन वो जो पानी है गर्म होना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा गर्म भी नहीं बोल सकते हम, ल्यूकवार्म बोल सकते हैं, यानी बोलते हैं ना जिसको देसी लैंग्वेज में नुआया नुआया पानी या ताता ताता पानी ऐसे हम बोल देते हैं, ठीक है। तो यानी आपको जो नॉर्मल जो बॉइलिंग टेम्परेचर पे रख के अपने डॉग को वो पानी पिलाना है। और साथ में मेरे प्यारे दोस्तों खाने की बात करें तो आपको वेल फीड करवानी है अपने डॉग को, खाने में कंजूसी बिल्कुल नहीं करवानी। आपको आपके डॉग का जो फेवरेट फूड है आपको वो देना है। और साथ में मेरे प्यारे दोस्तों आपको मल्टीविटामिन देना है ताकि बॉडी के अंदर एब्जॉर्प्शन तो हो जो मेडिसिन है, तो मल्टीविटामिन बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं एब्जॉर्प्शन के अंदर, ठीक है। और साथ में जो भी आपके वेटनरी डॉक्टर मेडिसिन दे रहे हैं उसको अच्छे से फॉलो कीजिए और आपका जो डॉग है Cold से ठीक हो जाएगा। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों अब जैसे Winter सीजन है ना, तो Winter सीजन में बहुत सारे क्लोथ्स आए हुए हैं डॉग के लिए, तो आप उस क्लोथ्स का भी यूज़ कर सकते हो। अपने डॉग के लिए क्लोथ्स परचेज कर लीजिए, अच्छे अच्छे गर्म कपड़े आ रहे हैं मार्केट में, बहुत ज़्यादा ब्रांडेड कपड़े आ रहे हैं, उनके लिए प्लीज़ आप मंगवाए ताकि आपका डॉग Cold से बचा रहे। और साथ में वार्म वाटर के साथ साथ आपको अपने डॉग को सूप पिलाना है, वो सूप आप वेजिटेबल सूप भी दे सकते हो, और अगर आपके घर में चिकन अलो है तो आप चिकन सूप भी दे सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। और मार्केट में जैसे आप जाओगे ना तो पेडिग्री की एक वो आती है, बोलते हैं ना ग्रेवी, तो आप वो पैकेट दे सकते हो अपने डॉग को ड्यूरिंग Cold. आपका जो डॉग है काफ़ी ज़्यादा अच्छा फील करेगा, आप, आप सूप पिला सकते हो, बहुत ही अच्छा रहेगा, ठीक है। तो सूप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ में मेरे प्यारे दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ क्लोथिंग की, तो क्लोथिंग मैंने बता दिया है, लेकिन अगर आप जैकेट वगैरह अफोर्ड नहीं कर सकते तो जैसा मैंने आपको तरीका बताया, कोई कंबल वगैरह बना दिया उसके लिए, या ऐसा कोई कपड़ा जो गर्म हो आपके घर में हो, आपको उसको अच्छे से कवर करके रख देना है। तो ये कुछ बेसिक से पॉइंट है जो आपको फॉलो करने हैं अगर आपका डॉग Cold से सफ़र कर रहा है। अब मुझे पता है कि आपको ये पॉइंट्स पता भी होंगे, लेकिन हमारा चैनल डॉग्स और कैट्स के ऊपर काम करता है, तो हमारा फर्ज बनता है इस वीडियो को आपके सामने पेश करना। और मेरे प्यारे दोस्तों एक पॉइंट और मैं आपको बता दूं, अगर आपका डॉग Cold से सफर कर रहा है तो आपको अपने वेटनरी डॉक्टर की ऑब्जर्वेशन में ही treatment चलवाते रहना है और कंप्लीट treatment फॉलो करना है ताकि आपका डॉग जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और आपके साथ एक अच्छे तरीके से खेलना स्टार्ट करे, अच्छे से खाए पिए और बॉडी उसकी बिल्कुल हेल्दी बने रहे। तो मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए इंपॉर्टेंट रही होगी। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।